जी hello everyone, the champions of class 10th। Again एक नया दिन, नया टॉपिक जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था, ठीक है। चैप्टर का नाम देख पा रहे होगे आप मेरे लेफ्ट पे ही, जो कि आपके राइट पे आ रहा है। देखिए आप, आपका चैप्टर 10th class का चैप्टर फोर्थ है बेटा, ये चैप्टर फोर्थ है जिसका नाम आप देख पा रहे होगे glimpses of india. बिल्कुल सही समझा आपने। आज हम कुछ इंडियन कल्चर और इंडिया की कुछ प्लेसेस के बारे में बात करेंगे और ट्रेडिशन के बारे में जानेंगे इस चैप्टर के माध्यम से कि किस तरह के कस्टम्स तरह-तरह की जगह पे फॉलो किए जाते हैं, क्या ट्रेडिशंस हैं उनके और अपने आप में उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। करें स्टार्ट? ठीक है। सो अगेन आपको रेडी रहना है नोटबुक और पेन के साथ बेटा। क्लियर? चलिए बेटा, welcome to Vidya eVidya platform. आइए समरी डिस्कस करते हैं। ये लेसन देखिए, चैप्टर, ये चैप्टर जो है आपका पूरा का पूरा मैं आपको दोबारा बता देता हूं। ये चैप्टर आपका बेटा तीन पार्ट्स में बटा हुआ है, तीन अलग-अलग छोटी-छोटी प्यारी प्यारी बिल्कुल आप ही की तरह इसमें कहानियां हैं। बताया जा रहा है कस्टम्स और ट्रेडिशन के बारे में और उनकी क्या इंपॉर्टेंस है उस जगह में, ठीक है। तो तीन पार्ट में डिवाइड है ये चैप्टर आपका। पहला जो पार्ट है उसका नाम क्या है? A baker from goa. Baker आपको पता होगा, ठीक है। बेकरी में जो आइटम्स होती है वो बेक्ड ही होती है और उनको जो बनाता है उसे क्या बोलते हैं भाई? बेकर। क्लियर? बड़े आगे चलिए। हाँ, आप जो मेरे बर्थडे में केक लेके आओगे वो बेकर ही बनाएगा। चलिए, बर्थडे कब है वो बता दिया जाएगा। The lesson begins, chapter बेटा शुरू होता है, ये, ये पार्ट शुरू होता है, अ, नरेटर के एल्डर्स, जो नरेटर जिन्होंने लिखा है ये चैप्टर, उनके जो बड़े हैं ऑफन रिकॉल करते हैं वो टाइम को। रिकॉल का मतलब आपको पता होना चाहिए, याद करते हैं। कब? जब गोवा किसके अंडर रूल में था? पोर्तुगीज के। आपको ये बात शायद ना पता हो। हाँ, गोवा में काफी सालों तक पोर्तुगीज ने रूल किया है और आज के टाइम में भी अगर आप कभी गोवा जाते हैं तो आपको आज भी वो लोग पोर्तुगीज आई मीन वहां पर आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। Chapter is very very interesting, आपकी जनरल नॉलेज को भी ये बढ़ाएगा and you will get to know about India's cultures and all. तो नरेटर के जो एल्डर है वो बात करते हैं क्या इंपॉर्टेंट कितने हैं वो बेकर्स। अभी भी, अभी भी बात कर रहा हूं मैं आपसे।
Still maintained in their villages even after the Portuguese have left. देखिए पोर्तुगीज अब ऑलमोस्ट वहां पर उनका रूल नहीं है, सरकार अलग बन गई है, वो जा चुके हैं छोड़ के, अपना रूल अपना किंगडम छोड़ के जा चुके हैं, ठीक है। तो they are known as padders. देखो पैडर्स यहां पर किसको बोला जा रहा है मैं आपको बता दूं, छोटे छोटे ना बेटा शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाता है कभी कभी। फॉर एग्जाम्पल आपका, अ, पैसेज में आ जाएगा कि बताओ कि पैडर्स किसको बोला जाता था, या फिर वो ये पूछ लेगा कि बेकर्स को और क्या बोला जाता था। एक नंबर हमने कहीं नहीं जाने देना है, बहुत बारीकी से डिस्कस करना है, ठीक है। तो बेकर्स को और क्या बोला गया भाई? पैडर्स बोला गया, पैडर्स। द मिक्सेस, मोल्डर्स जिससे वो बनाते थे, and their time tested furnaces. Furnaces का मतलब मैं बता चुका था आपको शायद पहले भी, फर्नेस को बोलते हैं बेटा क्या? भट्टी। आपने शायद ना देखी हो या देखी भी हो तो मैं आपको बता ही देता हूं। इसे क्या बोलते हैं? भट्टी, जिसमें बेकरी का सामान बेक्ड होता है, बनाया जाता है। Continue the curve, continue to curve the people of Goa with their famous. देखिए ये जो बेकर्स थे ना बेटा, ये किसके लिए फेमस थे मैं आपको बता देता हूं, ब्रेड लोफ के लिए। लोफ क्या है? ब्रेड के जो पीसीस होते हैं, इसके लिए बहुत ज्यादा फेमस थे बेकर्स। ये भी पॉसिबल है कि ओरिजिनल वन शायद ना रहे, लेकिन अभी भी कार्य प्रगति पर है, चल रहा है कार्य, कॉन्टिन्यूड है। किनके द्वारा? पैडर्स के, आई मीन बेकर्स के सन्स के द्वारा। The thud of their bamboo, thud का मतलब देखिए मैं आपको बता देता हूं, ये, अ, एक बैम्बू है ये, और मैंने इसको ऐसे देके हमारा आवाज आई तो क्या हुआ, ये थर्ड हो गई, मतलब कि उनके बैम्बूज की साउंड। आज भी उनके बैम्बूज की थर्ड की स्टिक जो है, आज भी वो साउंड सुनी जा सकती है कुछ पार्ट्स में गोवा के विलेज में। Clear? The same jingling thud would wake the narrator. Narrator अपनी कुछ यादें ताजी कर रहे हैं यहां पर, पुरानी यादें। क्या बता रहे हैं वो कि वो जो जिंगलिंग थर्ड था, जो साउंड थी, वो नरेटर को उठा दिया करती थी सुबह सुबह ही, और नरेटर के फ्रेंड्स को भी। कब? जब वो बचपने में चल रहे थे। और वो नरेटर अपने फ्रेंड्स के साथ क्या किया करते थे, साउंड सुनते ही भागते हुए जाते थे, विदाउट ना तो ब्रशिंग ना वॉशिंग देयर माउथ, ना तो ब्रश किया और ना ही मुंह धोआ। जैसे ही वो साउंड सुनी थर्ड की, भागते हुए गए।
एक्साइटमेंट के साथ। It was a maid servant of the house जो कलेक्ट किया करती थी लीव्स, पत्ते, जब जिस वक्त children sorted out the bread, जब वो ब्रेड के पीछे भागा करते थे, बैंगल्स फॉर देमसेल्फ, एक तरह की स्वीट थी बेटा ये, जो कि बैंगल की फॉर्म में थी। बैंगल आपको पता होना चाहिए, चूड़ी, क्लियर है, उनकी फॉर्म में थी। तो स्पेशली ये जो आइटम है मैं आपको बता देता हूं, अगर वो आपसे एग्जाम में पूछ रहे हैं कि बताइए बच्चों का फेवरेट क्या था, जो पैडर लेके आता था, पैडर कौन था, बेकर था। क्या क्या था उनका फेवरेट? बैंगल्स, जो कि उनको काफी अट्रैक्ट किया करता था, ठीक है, आकर्षित किया करता था। उस टाइम की बात कर रहा हूं बेटा मैं, किस टाइम की, जब पोर्तुगीज का राज था गोवा पे, ठीक है। बेकरी प्रोडक्ट्स जो कि मैं डिस्कस कर चुका हूं आपसे, have importance in the culture and traditions of Goa. As I told you in the beginning कि आज हम कुछ ट्रेडिशंस और कल्चर्स के बारे में बात करेंगे। तो उस वक्त गोवा में क्या फेमस था, क्या इंपॉर्टेंट था, आप देख पा रहे होगे बेकरी के प्रोडक्ट्स काफी फेमस थे और आज के टाइम में या फ्यूचर में भी आप कभी गोवा जाते हैं कहीं ना कहीं आपको ये चीज देखने को मिल जाएगी। बढ़े आगे चलिए, आइए कुछ डेटा की बात कर लेते हैं। What was most important. देखिए बॉय और क्या कह सकते हैं इसको, एक प्रकार की मिठाई, मीठी bread, sweet bread is a part of marriage gift. बहुत ध्यान समझना है इसको आपको। अगर आपसे पूछा गया कि मैरिज में गिफ्ट्स के तौर पे क्या दिया जाता था, तो आप क्या बोलेंगे? स्वीट ब्रेड काफी चलन में थी उस वक्त मैरिजेस में। कहां पे? मैरिजेस में। इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट था और? केक्स। तो पहला क्या बताया मैंने? मीठी ब्रेड, स्वीट ब्रेड, ये आपका पहली आइटम होगी जो कि मैरिज में बहुत फेमस थी। केक्स एंड बॉलिनहास, या फिर इसको क्या बोल सकते हो आप, कोकोनट की, नारियल की कुकीज, टॉफी। तो मैरिज गिफ्ट में what are the three items that were quite popular और फेमस? नंबर वन क्या बोलेंगे आप? Sweet bread, two cakes, three coconut cookies. Clear है? आर बेटा इसको आप ये एल गलती से इसे आप ई बना दीजिए प्लीज, ईटन, ठीक है, ईटन है बेटा ये। हर फेस्टिवल में ये आइटम्स का आदान प्रदान चलता था, लोग इसे एंजॉय करते थे। एंड जो लेडी थी उस घर की, हाउस की, जिस हाउस में कुछ फेस्टिव सीजन या फिर कुछ मैरिज चल रहा है, वो क्या बनाया करती थी? प्रिपेयर्स, ये ये वर्ड थोड़ा इनकरेक्ट है, सैंडविचेस, ठीक है, इस वर्ड को आप प्लीज करेक्ट कर लीजिएगा, सैंडविचेस उस ब्रेड के। एट हर डॉटर्स एंगेजमेंट, जब भी किसी लड़की की शादी का अवसर आता था तो वहां पर तीन चीजें मैं आपको बता चुका हूं मैरिज गिफ्ट के तौर पर जो दी जाती थी, ठीक है। दूसरा, और उसी डॉटर की जो मदर है वो क्या बना, प्रिपेयर करती थी, सैंडविचेस। कब? जब उनकी डॉटर की एंगेजमेंट हुआ करती। क्लियर? बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं। अर्लियर मतलब पहले के टाइम में, बेकर वोर आ, ये जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए, ये डाटा हम इकट्ठा कर रहे हैं कि बताओ क्या क्या बना करता था और कब कब बना करता था, ठीक है। अब ये पार्ट मैं यहां से डिवाइड कर रहा हूं, ये वाला पार्ट मैं यहां से डिवाइड कर रहा हूं। यहां पर बात हो रही थी खाने पीने की, यहां पर बात होगी अब आपकी इस पार्ट से आगे की, किसकी बात होगी बेटा? उनके अपीयरेंस की, उनके ड्रेस की, वो क्या पहना करते थे। देखिए, earlier baker wore a unique frock of, this is N बेटा, एन बना लीजिए इसको आप, N. Baker wore a unique frock पहना करते थे वो, जो कि कहां तक की थी, नी लेंथ तक की, मतलब कि घुटनों की लेंथ तक की, जिस उस ड्रेस को क्या बोला जाता था, कबाई। समझ पा रहे हो मतलब क्या हुआ भाई? बेकर की जो ड्रेस थी जो वो पहना करते थे पहले के टाइम में, उसको क्या बोला गया, आपको लिखना भी है मेरे साथ साथ, उस ड्रेस को नाम दिया गया क्या, कबाई। कबाई, इसे आप प्लीज लिख लीजिए। But during the narrator's childhood, ये तो मैं बात कर रहा हूं पहले की, लेकिन अब जब बात की बात करूं, जब नरेटर बच्चे थे, दे वोर आ, दे का मतलब यहां पर क्या है, अगेन बेकर ही है बेटा, बेकर, ठीक है। They wore a shirt and trousers, वो शर्ट और ट्राउजर पहना करते थे जिसकी लेंथ कुछ छोटी थी यूजुअल वन से। किसकी बात कर रहा हूं मैं, ट्राउजर की बात कर रहा हूं। They generally collected their bills at the end of every month. मतलब क्या हुआ बेटा इसका, <coughs> पूरा महीना तो सामान वो देते गए अपने बेकरी का, और जब पैसों के बारे में आई तो बिल बनाया और हर महीने के आखिरी में वो बिल दे दिया, पैसा ले लिया।
Bakery has continued to be a profitable profession. देखिए भाई, मैं आपको बताऊं, जैसा कि उस टाइम पे बेकरी के प्रोडक्ट्स की काफ़ी हाई डिमांड थी, तो ऑब्वियसली बात है ये जो प्रोफेशन था, ये जो काम था, काफ़ी प्रॉफिटेबल था पैसा कमाने के लिए। Managing to keep their families joyous and prosperous. अब ऑब्वियसली बात है भाई, जब प्रॉफिट हो रहा है और फैमिली में जो भी व्यक्ति रहते हैं वो काफ़ी हद तक खुश ही रहेंगे और प्रोस्पेरियस ही रहेंगे। ठीक है, तो it was it was all about it was all about the part one. यहां पर आपका बेटा इस वाली स्लाइड में पार्ट, पार्ट जो वन है आपका दैट इज कंप्लीटेड। ठीक है, इसके बाद इसी चैप्टर का सेकंड पार्ट हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर? ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगला पार्ट हम इसका सेम चैप्टर का ही, अ, डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए क्या करना है आपको, देखिए अपडेशन का होना बहुत जरूरी है, तो इसमें आपको कुछ data, it's all about data, you know, question किस प्रकार के आएंगे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये बताइए कि बेकर को और किस नाम से जाना जा, जाता था, तो आपको पता है पैडर। क्लियर? कबाई क्या था, या फिर वो पूछ लेंगे कि बेकर की ड्रेस का अर्लियर जो है वो नाम क्या था, तो क्या था भाई? कबाई। और जब नरेटर के चाइल्डहुड में वो क्या पहना करते थे? शर्ट्स एंड ट्राउजर्स। ट्राउजर्स की लेंथ यूजुअली जनरली कम हुआ करती थी। क्लियर? एक नंबर दो नंबर में पूछा जा सकता है आपसे। इनफैक्ट मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर भी करवाऊंगा, आप घबराइए मत। ये भी पूछा जा सकता है कि बताइए मैरिज गिफ्ट के तौर पर क्या आइटम्स का आदान प्रदान हुआ करता था, तो मैंने आपको तीन आइटम ऑलरेडी बता दी थी। दैट इज क्या था जरा बताओ एक बार, बताइए बताइए। हाँ, एक तो थी कोकोनट की कुकी, और क्या था जरा बताओ, सोच के बताओ एक बार, थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए आप और बताइए क्या क्या आइटम्स का उस वक्त होना जरूरी था। हाँ बिल्कुल, कोकोनट कुकीज, केक्स और स्वीट ब्रेड, मीठी ब्रेड मैरिज गिफ्ट पे as a token of respect and love दी जाती थी। वाइल डॉटर्स की एंगेजमेंट में यूजुअली मदर्स क्या प्रिपेयर करते थे? सैंडविचेस। क्लियर है?
हाँ, good, very good. What else? अब वो पूछेंगे आपके, बताइए कि बेकरी का जो प्रोफेशन था क्या वो प्रॉफिटेबल था या फिर वो लॉस अकरिंग था? आप क्या बोलेंगे कि सर उस due to heavy demand of bakery products वो जो प्रोफेशन था काफी प्रॉफिटेबल था, काफी प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था, जिसकी वजह से बेकरी की फैमिली हमेशा जॉयस रहती थी, प्रॉस्पेरियस रहती थी, एकदम खुश, पैसे की कोई भी कमी नहीं। ठीक है, और आपसे वो भी पूछ लेंगे, बताइए बेकर्स यूजुअली अपने बिल्स कब कलेक्ट किया करते थे? कब किया करते थे आपको पता होना चाहिए। अ, तीन ऑप्शन देता चलो मैं आपको, थ्री ऑप्शन था देयर। क्या वो मंथ की बिगिनिंग में करते थे, क्या मंथ के मिडल में करते थे, या एंड में करते थे? बिल्कुल सही आंसर है आपका, वो यूजुअली अपने बिल्स एंड में ही कलेक्ट किया करते थे। तो it was all about knowing the culture and customs of Goa, not, not as of now but earlier on, कि पहले क्या-क्या कल्चर था। एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछता हूं मैं आपसे, पूछ लूं? ठीक है, तो बताइए कि पहले के टाइम पे गोवा पे किसका रूल था? आपका था? नहीं सर। मेरा था? नहीं सर। कौन थे वो? पोर्तुगीज। कौन थे वो? पोर्तुगीज। आज के टाइम में भी आपको वो लोग मिल सकते हैं अगर आप कभी भी गोवा विजिट करते हैं तो, बट रूल्स अभी उनके बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर? चलिए, तो मैं आपसे सेम चैप्टर की सेकंड पार्ट जो है उस वीडियो में आपसे मैं मिलने वाला हूं। एक प्लेस है जो मैं अभी सस्पेंस में रखूंगा, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, उसकी विशेषताएं क्या है वो बताऊंगा मैं आपको। बेटा मिल रहा हूं आपसे अगले ही लेक्चर में। Thank you and take care, bye bye.